Hello friend, welcome to the channel Pharmacy Dictionary. आप देख रहे हैं हमारा मेडिसिन रिव्यू एक्सक्लूसिव सीरीज। इस सीरीज में हम बात करते हैं कुछ कॉमन, कुछ प्रिस्क्रिप्शन मेडिसिन के बेसिक इंडिकेशन के बारे में, यानी कि उनका यूज हम कहां कहां करते हैं, उसके एक्टिव कॉन्स्टिट्यूएंट कौन कौन से हैं और उनके काम करने का तरीका, यानी कि उनका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या होता है। तो आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक ऐसे ही ब्रांड नेम का जिसका नाम है Sucral, जो कि suspension के फॉर्म में अवेलेबल है। इसे बनाने वाली कंपनी है स्ट्रैसनबर्ग और इसके अंदर का एक्टिव कॉन्स्टिट्यूएंट है sucralfate, जो कि मैंने फिर से कहा suspension के फॉर्म में है। इसका इंडिकेशन क्या है, इसका यूज कब करते हैं या कब इसको doctor के द्वारा दिया जाता है? जब कभी भी कोई पेशेंट पेप्टिक अल्सर की शिकायत करता है, जीईआरडी की शिकायत करता है या डायग्नोस होता है उसको वो प्रॉब्लम, या फिर बहुत ज़्यादा एसिड सिक्रेशन से वो परेशान है और आगे चांसेस हैं कि वो अल्सर में बदल सकते हैं, तो उसको उसी स्टेज पे कम करने के लिए, प्रोग्रेशन को रोकने के लिए ये ड्रग आपको या उस पेशेंट को दिया जाता है। sucralfate के अंदर जो मैंने एक्टिव कॉन्स्टिट्यूएंट कहा है वो आपका एंटी अल्सर ड्रग के अंदर ulcer protective एक क्लास है, उस क्लास को रिप्रेजेंट करने वाला ड्रग है। तो सबसे पहले हमको समझना पड़ेगा कि आखिर ये पेप्टिक अल्सर होता क्या है। पेप्टिक अल्सर यानी कि पेट में होने वाला छाला, जैसे आप ओरल अल्सर के बारे में बात करते हो वैसे ही आपके पेट में होने वाले छाले को हम अल्सर बोलते हैं। ये जो पेप्टिक अल्सर है वो होता क्यों है, इसका कारण क्या है? देखिए, पेप्टिक अल्सर के होने के पीछे कारण यह है कि या तो एसिड का सिक्रेशन बहुत ज़्यादा हो रहा है या तो बाइकार्बोनेट का जो लेयर बनने का काम होता है वो किसी कारण से कम हो रहा है, तो दोनों के इम्बैलेंस की वजह से ये प्रॉब्लम अपने को देखने को मिलती है। और एसिड का सिक्रेशन होना इज द मेन प्रॉब्लम. लेकिन जानते हैं कि एसिड का सिक्रेशन होना जरूरी भी है, क्योंकि एसिड अगर सिक्रेट नहीं होगा तो हमारा जो खाना है वो पचेगा नहीं। तो पूरा प्रोसेस समझाता हूं आपको मैं, जरा ध्यान से देखिएगा। ये हमारा stomach है। इस stomach में हम जब खाना खाते हैं तो खाना आपके इसोफेगस के थ्रू यहाँ पे पहुंचता है। तो इस तरीके से ये जो फूड है यहाँ पे पहुंचा। इस फूड को डाइजेस्ट करने के लिए एसिड की जरूरत पड़ेगी, तो ये जो फूड पहुंचा है इसको डाइजेस्ट करना पड़ेगा। जैसे ही फूड आपके stomach में पहुंचता है ना, आपका जो एक स्पेसिफिक एंजाइम है जिसे हम गैस्ट्रिन कहते हैं वो एक्टिवेट हो जाता है। ये गैस्ट्रिन जैसे ही एक्टिवेट होगा, बिकॉज प्रेजेंस ऑफ फूड ये एक्टिवेट होता है, ये क्या करता है, ये हिस्टामिन के रिलीज को फैसिलिटेट कर देता है। तो ये रहा हमारा हिस्टामिन और इसका स्पेसिफिक टाइप बोलो तो एच टू हिस्टामिन है। ये हिस्टामिन आगे जा करके अपने एक रिस्पेक्टिव बाइंडिंग साइट, जिसे हम हिस्टामिन का रिसेप्टर कहते हैं, लेकिन यहाँ पे मैं लिख दूं एच टू रिसेप्टर क्योंकि ये एच वन एलर्जी के लिए रिस्पॉन्सिबल है और एच टू एसिड के सिक्रेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल है। तो जैसे ये एच टू अपने रिसेप्टर पे बाइंड होगा, इनका एक फार्माकोलॉजिकल एक्शन पूरा होगा, क्योंकि ये बना लेते हैं कॉम्प्लेक्स। ये जब कॉम्प्लेक्स बन लेगा तो इसके बाद इनका एक्शन शुरू होता है और ये एक्शन एसिड के सिक्रीशन के लिए रिस्पॉन्सिबल जो फैक्टर है उसको स्टार्ट करेगा। कैसे करेगा, ये जो फैक्टर है वो आगे जाएगा और इस तरीके से आपके stomach पार्ट में जो पराइटल सेल हैं इनको मैसेज भेजेगा कि आप एसिड का सिक्रेशन कीजिए। ये पराइटल सेल एसिड का सिक्रेशन करेंगे, जो मैं डार्क डॉट बना रहा हूं वो एसिड को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। ये एसिड इसी फूड को डाइजेस्ट करेंगे और फूड जब डाइजेस्ट हो जाएगा, मतलब टूट जाएगा, तो फिर वो फूड जो है आगे स्मॉल intestine की ओर जाएगा और स्मॉल intestine से फर्दर ब्लड में जाकर के ये हो जाएंगे एब्जॉर्ब। ये एक बेसिक प्रोसेस है।
इसी बीच आप ये चीज़ नोटिस करो कि ये अगर एसिड ज़्यादा रह गया या इनका यूटिलाइजेशन फूड के द्वारा नहीं हुआ तो फिर वो जो एसिड है आगे जा करके आपके अंदर के इस सरफेस को थोड़ा चोट पहुंचा सकते हैं, उसमें हल्का सा कटाव छिलाव महसूस कर सकते हैं। ठीक वैसे ही जैसे कि आपकी कोई स्किन है और ये स्किन दौड़ते भागते रप्चर हो गई तो यहाँ पे आपको एक छोटा चोट देखने को मिलता है। कुछ ऐसा ही आपको यहाँ भी देखने को मिलेगा अल्सर के रूप में। इसको रोकने के लिए बॉडी क्या करती है, एक लेयर बना के रखती है जिसे हम कहते हैं डिफेंसिव लेयर या प्रोटेक्टिव लेयर, बाइकार्बोनेट का बना हुआ होता है। यही डिफेंसिव फोर्स इस एसिड के अटैकिंग फोर्स से काउंटर बैलेंस करने का काम करता है और ये जब दोनों एक दूसरे को बैलेंस करेंगे तब अल्सर होगा नहीं, बच के रहेगा। लेकिन कई कारणों से अगर एसिड का सिक्रेशन ज़्यादा हो जाए या इस डिफेंसिव फोर्स का जो बनने का प्रोसेस है वो कम हो जाए तो प्रॉब्लम होती है। अगर हम बात करें ज़्यादा कैसे होता है तो उसके कई कॉन्सिक्वेंस हैं। कॉन्सिक्वेंस नंबर वन की अगर बहुत मात्रा में जो हिस्टामिन है वो अपने रिसेप्टर पर जाकर के बाइंड हो जाए तो इसके कारण से बहुत ज़्यादा एसिड बनने लगेगा और ये एक कारण है। दूसरा होता है प्रोटॉन पंप के कारण से एसिड का बनना। तो ये अगर आपका सेल है और यहाँ पे आपका जो H plus K plus ATPase है वो काम कर रहा है, तो इस तरीके से जो पोटेशियम बाहर जा करके इसके रेस्पेक्ट में हाइड्रोजन आ रहा है, ये हाइड्रोजन आगे जा करके H plus जो बना है प्रोटॉन है वो सी एल माइनस के साथ कोलेबरेट करके क्या बना लेगा, एसिड बना लेगा और ये एसिड फिर से आपके एसिडिक फैक्ट जो अटैकिंग फैक्टर है उसको स्टार्ट करेगा, जिससे आपको प्रॉब्लम होगी। तो यहाँ पे हमको उसको रोकना है, इसलिए हम प्रोटॉन पंप इनहिबिटर को यूज़ करेंगे। तीसरा होता है एक बैक्टीरिया जिसका नाम है एच पाइलोरिक। ये जो एच पाइलोरिक है वो भी एसिड के सिक्रेशन के रिस्पॉन्सिबल है और इसको रोकने के लिए हम यूज़ करते हैं एंटीबायोटिक। जो एंटीबायोटिक होते हैं ये इसी बैक्टीरिया को किल करके अपना काम करेंगे। तो ये ऐसे फैक्टर हैं जो एसिड को बढ़ा रहे हैं। दूसरी तरफ अगर आप बात करोगे इस प्रोटेक्टिव लेयर को बनाने के लिए, यानी कि ये जो आपका प्रोटेक्टिव लेयर है ना, ये वाला, ये जो प्रोटेक्ट लेयर है, ये protective layer, this is protective layer, इसको मैं लिख देता हूँ प्रोटेक्टिव लेयर, इसको कहीं ना कहीं आपका जो कॉक्स वन है वो बनाता है। कॉक्स वन का काम है हाउस कीपिंग करना, तो कॉक्स वन इसको बनाता है। और ये जब दोनों बनेंगे, एसिड का अटैक, प्रोटेक्टिव लेयर का आना, तो दोनों एक दूसरे को काउंटर बैलेंस कर देंगे, जिसको बिल्कुल वैसे ही जैसे तलवार और ढाल। ठीक, ये कॉक्स वन, कॉक्स वन और कॉक्स टू ये आगे जाकर के प्रोस्टाग्लैंडिन के रिस्पॉन्सिबल होते हैं इस तरीके से। और ये कॉक्स वन और कॉक्स टू को बनने की शुरुआत होती है एराकिडोनिक एसिड से। तो अगर किसी व्यक्ति को पेन हो रहा है मान लो, और वो लगातार N S A I D drug use कर रहा है, यानी कि non steroidal anti inflammatory drug use कर रहा है, तो इनके काम करने के तरीके अलग अलग होते हैं, नॉन सेलेक्टिव, प्रीफरेंशियल, सेलेक्टिव। अगर ये नॉन सेलेक्टिव है तो ये कॉक्स वन को छेड़ देगा और कॉक्स वन को इनिबिट कर देगा। हाँ, इससे फायदा ये होगा कि कॉक्स वन नहीं रहेगा तो प्रोस्टाग्लैंडिन नहीं बनेगा, और प्रोस्टाग्लैंडिन नहीं रहेगा तो पेन भी नहीं होगा। ये उस व्यक्ति को एडवांटेज जरूर होगा, लेकिन मैक्सिमम टाइम तक यूज करने की वजह से कॉक्स वन जब गायब हो जाएगा तो जो कॉक्स वन का काम था प्रोटेक्टिव लेयर बनाना, वो अगर कॉक्स वन ही नहीं रहा तो कॉक्स वन ही नहीं रहा तो प्रोटेक्टिव लेयर भी नहीं रहेगा, और प्रोटेक्टिव लेयर नहीं रहा तो एसिड से बचाएगा कौन, और फिर ये एसिड अटैक करेगा और यहाँ पे फिर से वो जो छाले वाली प्रॉब्लम थी वो आपको देखने को मिलेगी। ये पूरा प्रोसेस है आपके अल्सर के बनने का। लेकिन अब हम चाहते हैं कि हम इसको बचा के रखें, तो फिर आपका ये जो sucralfate कैसे काम करेगा, जो sucral suspension है उसके अंदर sucralfate कैसे काम करेगा वो भी समझ लो।
ये जो आपका अल्सर है या कहीं भी कोई भी स्किन में कट लगती है तो ये अल्सर के पास पॉजिटिव चार्ज हो जाते हैं, कटे हुए स्किन के पास पॉजिटिव चार्ज होता है। तो ये sucralfate है वो केवल पेप्टिक अल्सर के लिए यूज़ नहीं होता। sucralfate का ऑइंटमेंट आता है बीटाडिन के साथ में, वो आपके स्किन में टाँके लगे हुए होते हैं वहाँ पे भरने के लिए काम करता है। तो इस अल्सर वाले हिस्से पे पॉजिटिव चार्ज होता है और इस sucralfate के पास नेगेटिव चार्ज होता है। तो ये जब sucralfate आप कोई लोगे इसको, तो ये नेगेटिव चार्ज जाकर के पॉजिटिव चार्ज के पास अट्रैक्ट हो जाता है और दोनों एक दूसरे के साथ बाइंड करके एक प्रोटेक्टिव लेयर बना लेते हैं। तो जब कभी भी एसिड बनेगा तो ये एसिड इस लेयर को क्रॉस नहीं कर पाएगा और एसिड के कारण से या जो होने वाले प्रॉब्लम थी उससे आप उसको आराम से बचा सकते हो। तो ये प्रोटेक्टिव लेयर का काम करता है। अगर सिंपल तरीके से बात करूं तो ये एक कोई प्रैक्टिकल की नोटबुक है आपकी, ठीक है, नॉर्मल प्रैक्टिकल की नोटबुक है, इसमें कोई कवर आपने नहीं लगाया, ये ये नोटबुक है, बुक है, सिंपल सा कॉपी है। ऊपर से वाट पानी एक गिर गया, एक गिलास पानी गिर गया, तो ये पानी तो इस कागज़ को पूरा ख़राब कर देगा। लेकिन अगर आपने एक प्लास्टिक का जो ट्रांसपेरेंट कवर आता है वो लगा रखा है तो ये जो कवर है इस पानी को अंदर जाने नहीं देगा, ये बाहर से ही उसको हटा देगा। तो इस कवर ने क्या किया, इस कवर ने आपके कॉपी को बचाने का काम किया। ठीक यहाँ भी तो आपका जो sucralfate है वो कवर का ही काम कर रहा है आपके अल्सर के रेस्पेक्ट में। एसिड से यहाँ पे पानी की जगह एसिड मान लो, बुक की जगह आपका वो अंदर का पार्ट मान लो, और ये जो कवर है उसकी जगह आप मान लो sucralfate. तो यहाँ पे पानी से जैसे बचा ले रहा है वैसे यहाँ पे एसिड से बचा लेगा और अंदर का जो कंटेंट है वो सेफ रहेगा। और यही थे आपके आज के ड्रग sucral suspension के काम करने का तरीका। आई होप कि आपको कॉन्सेप्ट जो है समझ में आया होगा। Thank you so much for watching this video. नमस्कार, टेक केयर।